Hello friends, welcome to love for plant. आज मैं आप लोग को दिखाने वाली हूँ कि हम घर पे ही हमारे जो बेकार वेस्ट होता है, हमारा गार्डन वेस्ट, उससे हम किस तरह से बहुत ही अच्छी मोस्टिक बना सकते हैं। और हमारी जो मोस्टिक बनेगी बाज़ार से आने वाली मोस्टिक से भी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहती है हमारे प्लांट के लिए। और इसके लिए हमें कुछ एक्स्ट्रा चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं होगी। इसमें हम हमारे जो घर में वेस्ट चीज़ें होती हैं उन्हें काम यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने लिया है एक नेट का कपड़ा और थोड़ी सी रस्सी और एक कोई भी स्टिक, हमारी जो डंडा होता है वो लिया है। इसमें हम प्लास्टिक का, लोहे का या फिर और कैसा भी हम यूज़ कर सकते हैं, जैसे हमारे पास अवेलेबिलिटी होती है हमारी चीज़ों की। और उसके बाद मैंने यहाँ पर यूज़ किया है हमारे जो सूखे पत्ते होते हैं हमारे गार्डन में, हमारे जो पेड़ पौधे होते हैं उनके जो पत्ते झड़ते रहते हैं। अब मोस्टिक बनाने के लिए हमें करना है कि हमें जो नेट का कपड़ा हमने लिया है उसको हम अच्छी तरह से बिछा देंगे और उसके बीचों बीच हमारे जो सूखे जितने भी पत्ते हैं उनमें थोड़े पत्तों की इसमें एक लेयर बना देंगे, बिल्कुल बीचों बीच मोटी लेयर बना देंगे। अप्रोक्सीमेट उसमें जो है तीन चार पत्ते हैं वो एक जगह ज़रूर हों, इस तरह से हम उसकी एक लेयर बना देंगे। उसके बाद इसमें हम जो मैंने डंडा लिया है कि जो हमारी मोस्टिक है वो एकदम स्टेबल रहे, सीधी खड़ी रहे, इसलिए यहाँ पर हमने इस लोहे की जो ये रोड है इसका यूज़ किया है। इसके बाद हम इसके ऊपर भी एक इसी तरह की पत्तों की लेयर बना देंगे। उसमें भी हमें तीन चार पत्ते एक दूसरे के ऊपर इस तरह से रखते हुए पूरी लेयर बना देनी है। उसके बाद बारी आती है हमारी मोस्टिक जो है उसको कवर करने की। अब हमें हमारी जो मोस्टिक है उसको बनाने के लिए धीरे धीरे जो नेट का कपड़ा है इसको चारों तरफ से इस तरह से लपेटना है और लपेटते हुए धीरे धीरे इसमें धागे से इसको बांधना है ताकि जो पत्ते हैं वो उसके अंदर अच्छे से सिमटे रहें और धागे से हम इसको जब टाई अप कर देंगे तो ये बिल्कुल भी हिलेगा डुलेगा नहीं। इस तरह से हमारी जो ये मोस्टिक है वो बनकर तैयार हो जाएगी। और जब हम इस मोस्टिक का जो है यूज़ करेंगे तो हमारी जो बाज़ार से मिलने वाली जो रियल मॉस की जो स्टिक होती है उससे भी ये ज़्यादा ही आपके लिए यूज़फुल होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर जो हमने पत्ते लिए हैं वो बायोडिग्रेडेबल होते हैं, उसकी जो पत्तों की खाद है बहुत जल्दी बन जाती है। इस तरह जब भी हम हमारे प्लांट में पानी देंगे जिसमें हमने मोस्टिक लगाई होगी तो धीरे धीरे पत्ते जो है हमारे गलने स्टार्ट हो और जब ये पत्ते गल जाएंगे पूरी तरह से इनकी खाद बन जाएगी। और जब हमारी जो मोस्टिक का जो हमने प्लांट लगाया है मोस्टिक के ऊपर, वो इसके ऊपर इसको ट्रेलिस की तरह यूज़ करेगा, उसकी जो एरियल roots हैं वो हमारे इस प्लांट में आएंगी, इस मोस्टिक में आएंगी, तो उन्हें अच्छा न्यूट्रिशन मिलेगा क्योंकि ये बहुत ही अच्छी खाद बन चुकी होगी इन पत्तों की। इस तरह से हम घर में बहुत ही आसानी से इस तरह की मोस्टिक्स बना सकते हैं। ये तो हमारे लिए एक बहुत ही अच्छी यूज़फुल मोस्टिक है।
इस तरह की हमारी जो मॉस स्टिक बनाते हैं, वो हमारे लिए इको फ्रेंडली भी होती हैं और पॉकेट फ्रेंडली भी होती हैं और जिन्हें हम बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। आप भी अपने घर में इन्हें बनाइएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा कि किस तरह से आपको ये बेनिफिट करती हैं। तो इस तरह से आप सब लोग भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा।